एक बार फिर से मेरे Niyojit teacher news 2.0 में आप सभी शिक्षक साथियों का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे दो महत्वपूर्ण अपडेट। इन सभी शिक्षकों को दो बड़े लाभ से किया जाएगा वंचित, लगा बड़ा झटका। आखिर ये कौन से शिक्षक है, इनकी बहाली कब हुई है और कौन दो बड़े लाभ नहीं मिलेंगे तथा जानेंगे एरियर और वेतन अपडेट। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। उससे पहले मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले आपको। तो आइए देखते हैं वीडियो को विस्तार से। पहले देख लेते हैं कौन से दो बड़े लाभ नहीं मिलेंगे, उसके बाद हम देखेंगे अलॉटमेंट अपडेट, एरियर और वेतन का। तो कार्यालय जिला शिक्षा पदाधिकारी के द्वारा ये पत्र जारी किया गया है। प्रेषक है जिला कार्यक्रम पदाधिकारी स्थापना भोजपुर, सभी प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी अपर अवर Vidyalay nirikshan आरा नगर जिला भोजपुर के लिए। विषय है वर्ष 2019-21 के अंतर्गत नवनियुक्त स्नातक ग्रेड के शिक्षकों को विशेष भत्ता नहीं देने के संबंध में ये पत्र जारी किया गया है। तो आपको बता दें कि इन सभी शिक्षकों को लगा है बड़ा झटका। नवनियुक्त सभी शिक्षकों को दो बड़े लाभ, पर्सनल पे और स्पेशल पे इन शिक्षकों को नहीं मिलेगा। उप सचिव शिक्षा विभाग बिहार पटना के ज्ञापक इक्कीस तिरपन दिनांक पाँच नौ दो हजार सत्रह उपयुक्त विषय विषयक प्रसंगाधीन पत्र की कंडिका चार में पर प्रावधानित है कि एक जुलाई 2015 के पश्चात नियुक्त प्रशिक्षित अप्रशिक्षित शिक्षकों का पर्सनल पे एवं विशेष भत्ता स्पेशल पे नहीं नहीं है। यानी इन शिक्षकों को 2015 के बाद जितने भी नियुक्ति होगी उनको स्पेशल अलाउंसमेंट और पर्सनल पे नहीं दिया जाएगा। अतः आप सभी को निर्देश दिया जाता है कि वर्ष उन्नीस इक्कीस के अंतर्गत नवनियुक्त स्नातक ग्रेड के शिक्षकों को विशेष भत्ता स्पेशल पे दे नहीं होगा। यदि इन शिक्षकों को विशेष भत्ता दिया गया है तो पूर्व की अवधि राशि की कटौती करते हुए माह नवंबर एवं दिसंबर 2022 का वेतन समांजित करते हुए वेतन विपत्र कार्यालय को आवश्यक रूप से उपलब्ध कराना सुनिश्चित करेंगे। तो इस तरह का आदेश जारी कर दिया गया है। इन शिक्षकों को स्नातक ग्रेड में जो भी शिक्षक बहाली हुए हैं उनको स्पेशल और पर्सनल पे नहीं दिया जाएगा। अब हम देख लेते हैं कि एसएस मद का अलॉटमेंट कब तक जारी होगा और अंतर्राशि कब तक जारी होगा। तो मिली जानकारी के अनुसार अभी आपको बता दें कि इस माह यानी नवंबर के अंत माह तक माह नवंबर और सभी प्रकार के अंतर्राशि वेतन भुगतान हेतु राशि सभी जिला को प्राप्त होने की प्रबल संभावना है। तो वीडियो में इतना ही। वीडियो में लास्ट तक बने आने के लिए धन्यवाद। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को एक लाइक अवश्य करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें इस तरह का लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए।